pubg new state को दो तीन चार जीबी रैम वाले फ़ोन्स पर स्मूथली चलाने के लिए इस वीडियो को कम्प्लीटली वॉच करें और हर एक step and tips and tricks को स्टेप बाय स्टेप अगर आप फॉलो करोगे तो भाई आपके फ़ोन पर भी pubg new state एकदम मक्खन जैसे स्मूथनेस के साथ चलने वाला है। बट उससे पहले अभी से इस वीडियो पे एक लाइक करके technomind ujjwal चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूले, ताकि ऐसे ही वीडियोस आपको आगे भी मिलता रहे। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट किए इस वीडियो को स्टार्ट करते। तो फास्ट में हम लोग क्या करते हैं, हमारे फ़ोन पर एक वर्चुअल रैम को यानी VR RAM को ऐड करते हैं, जो कि सबसे ज़्यादा यूज़फुल मेथड माना जाता है गेम लैग को फिक्स करने के लिए। तो VR RAM को ऐड करने के लिए सबसे जो बेस्ट एप्लीकेशन आता है वो है आपका S W A P no root वाला, या फिर उसे आप स्वैप भी कह सकते हो। और इसका जो डायरेक्ट लिंक है वो मैं आपको वीडियो में आगे जाकर प्रोवाइड करा दूंगा, वहाँ से आप डाउनलोड कर लेना, ठीक है। तो इस स्वैप ऐप को ओपन करने के बाद आपको सबसे पहले लिख देना है कि आप कितना रैम ऐड करना चाहते हो। मैं आपको एक चीज़ बता देता हूँ, अगर आपके फ़ोन पर दो जी बी रैम है तो आप छः जी बी रैम ऐड करो। अगर आपके फ़ोन पर तीन जी बी रैम है तो भाई आप पाँच जी बी ऐड करना है यहाँ से, मतलब कि VR RAM पाँच जी बी। उसके बाद अगर आपके पास चार जी बी वाला फ़ोन है, चार जी बी रैम वाला, तो भाई आप यहाँ से चार G B V R RAM add करो, क्योंकि आठ जी बी से ज़्यादा आप रैम करोगे तो भाई वो काम का नहीं रहेगा, ठीक है। तो यहाँ पे मैं फॉर एग्जांपल आपको दिखाने के लिए जस्ट वन जी बी ऐड कर देता हूँ, जैसे कि टेन ट्वेंटी फोर ऐड कर देता हूँ। उसके बाद आप क्रिएट स्वैप पे क्लिक कर दोगे तो ये ऑटोमेटिकली प्रोसेस लेगा एंड कुछ टाइम यहाँ पे लगता है। उसके बाद आपके फ़ोन पर जो रैम है, मतलब कि VR RAM, वो ऐड हो जाएगा, जो कि भले ही आपको अबाउट फ़ोन पे जाकर नहीं दिखेगा, बट इसके बाद से जब भी आप गेम खेलोगे ना, मतलब कि न्यू स्टेट वाला पबजी, then आप देखना आपको उसमें काफ़ी ज़्यादा फ़र्क देखने को मिलेगा। और जो VR RAM हम लोगों ने ऐड कराया ना, उसे भी ऑप्टिमाइज़ किया जा सकता है, जो कि आप कर दोगे इसके बाद के सेटिंग्स को अप्लाई करके, तो आपको और ज़्यादा उसका फ़ायदा मिलेगा। तो ऑप्टिमाइज़ करने के लिए इस VR RAM को सबसे पहले हम लोग एक और एप्लीकेशन यूज़ करेंगे जो कि बहुत ज़्यादा ऑप्टिमाइज़ करा देता है VR RAM को। एंड इस वाले ऐप को आप टाइम टू टाइम यूज़ करते रहना तो आपको ज़्यादा इससे फ़ायदा देखने को मिलेगा। और ये जो सेकंड ऐप है, ये है आपका लैग फिक्स ट्रिमर। इस ऐप को भी आप डाउनलोड कर सकते हो, डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर ही लिंक प्रोवाइड करा दूंगा, आप वीडियो देख लो पहले, उसके बाद डाउनलोड कर लेना। तो यहाँ पे देखो, सबसे पहले आपको ओपन करने के बाद कैचे एंड डाटा पे टिक करना है। Then then आपको यहाँ पे रन एंड ट्रिम का ऑप्शन मिलता है, उस पर आप एक बार क्लिक कर दो। Then ये थोड़ा बहुत प्रोसेस लेगा एंड उसके बाद आप VR RAM को देखना यूज़ करके और भी ज़्यादा बेटर गेम प्ले आपको VR RAM add करने के बाद और इस ऐप को यूज़ करने के बाद देखने को मिलेगा। इस चीज़ को और ज़्यादा ऑप्टिमाइज़ करेंगे हम लोग, ताकि best of the best game play आपको मिल सके। दो जी बी भले ही क्यों ना फ़ोन आपके पास हो, दो जी बी रैम वाला, उसी में आप एकदम गेमिंग फ़ोन जैसे गेम प्ले कर पाओ। इसके बाद इसके बाद जो सेटिंग हमें करना है वो सेटिंग से आप अपने original RAM and VR RAM दोनों को एक साथ ऑप्टिमाइज कर सकते हो। इसके लिए अपने फ़ोन के सेटिंग ऑप्शन पर जाओ, उसके बाद एडिशनल सेटिंग में आपको जाना है। Then यहाँ पे डेवलपर ऑप्शन आपको देखने को मिल जाएगा नीचे एकदम, उस पर आप जाओ। Then आप नीचे थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करोगे ना तो यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिलेगा फोर्स Four X M S double A करके, इसे आप एक्टिवेट कर देना है। ओपन जी एल सेटिंग है जिससे गेम के अंदर ग्राफिक्स इंप्रूव होता है एंड रैम को भी ये काफ़ी ज़्यादा ऑप्टिमाइज रखता है। तो इस सेटिंग को आप डेफिनेटली एनेबल करके रखना। इसके बाद आप सेटिंग से निकलो मत, सेटिंग का जो मेन पेज है उस पर आप चले जाओ, मतलब कि जहाँ पर आप सेटिंग को ओपन करने के बाद आते हो सबसे पहले, वहाँ पे जाने के बाद आपको यहाँ पे बैटरी करके एक ऑप्शन मिलेगा, उस पर जाना है। उस पर जाते ही आपको यहाँ पे फिर से एक सेटिंग ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, उस पर आप जाओ। उस पर जाते ही आपको नीचे एकदम ऐप बैटरी सेवर का फीचर मिलता है, इस पर जाना है आपको। देन आपको यहाँ पे क्या करना है, आपका जो न्यू स्टेट है उस पर आप क्लिक करो, pubg new state पे। यहाँ पे pubg new state को आपको थोड़ा सा फाइंड करना पड़ेगा, एक्चुअली ये नीचे में रहता है। तो फाइंड कर लेने के बाद फाइंड कर लेने के बाद आपको यहाँ पे दिखेगा कि ये बैटरी सेवर पर सेट है, इसे आपको नो रिस्ट्रिक्शंस पर सेट कर देना है। इससे क्या होगा, आपके फ़ोन पर थोड़ा सा ज़्यादा तो बैटरी यूज़ करेगा बट जितना ज़्यादा पावर इस गेम को मिल पाएगा वो उतना ही बढ़िया परफॉर्मेंस ये आपको प्रोवाइड करेगा। तो इस चीज़ को भी आप डेफिनेटली एक्टिवेट करके रखना, ताकि VR RAM ऐड करने के बाद आपको एकदम सुपर वाला, एकदम सुपर वाला जो गेम प्ले रहता है एकदम स्मूथनेस के साथ, वो आपको दो जी बी रैम वाले फ़ोन पर भी देखने को मिले। और ये सारा सेटिंग्स आप डेफिनेटली अप्लाई करने के बाद कमेंट करके बता देना ये हंड्रेड परसेंट वर्किंग है या फिर नहीं, ताकि इससे दूसरों को भी ना हेल्प हो जाए। और अगर आप BGMI खेलते हो और आपको BGMI के अंदर 90 FPS और अल्ट्रा एच डी ग्राफिक्स को without any GFX tool और कॉन्फ़िग के एक्टिवेट करना है तो आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में चले जाओ, एक वीडियो मिल जाएगा, उस वीडियो को देखकर आप वो काम इजीली कर सकते हो। मैंने सब कुछ स्टेप बाय स्टेप बता रखा है, तो वीडियो जरूर से देखना। और बात करते हैं ऐप कहाँ से डाउनलोड करोगे, इसके लिए फिर से आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाओ, वहाँ पे आपको VR RAM app and second में Trimmer App करके देखने को मिलेगा लिखा हुआ, उसके पास पास में जो भी वाला ऐप लिंक है उन सभी लिंक्स पे क्लिक करके आप डायरेक्टली प्ले स्टोर से इन सभी ऐप्स को 100% फ्री में डाउनलोड कर सकते हो। बट और यहाँ पर ये वीडियो थोड़ी ना खत्म होता है, इसके बाद ये बैटरी वाला वीडियो भी आप कंप्लीटली वॉच करो, जिससे आपके फ़ोन पर ना बैटरी को काफ़ी ज़्यादा ऑप्टिमाइज़ कर सकते हो, जिससे आप वन टाइम चार्ज देकर लंबे टाइम तक किसी भी फ़ोन पर गेम खेल सकते हो। तो चलिए आज के लिए बस इतना ही, इस वीडियो में बस इतना ही। मैं मिलता हूँ आपसे इन दो वीडियोस पर।